धन्यवाद प्रोफेसर तेजस्वी कट्टीमनी जी। बीच-बीच में कई बार ऐसा लगता है कि उर्दू ही मादरी जबान थी शमशेर की, उर्दू पर उन्हें अधिकार था। बार-बार वो तुलना करके भी यही कहते हैं, उर्दू के साहित्य में, गद्य में, काव्य में हिंदी से सब कुछ अच्छा है। वो, अ, अंग्रेजी में सोचते हैं, उर्दू लिपि में लिखते हैं, लेकिन हिंदी वाले कितने उदार हैं, वो हिंदी के कवि। थोड़ा सा ये भी देखना पड़ेगा कि कहीं हम एक पक्षीय उद्धरण तो नहीं छांट छांट के रख रहे हैं। इस दृष्टि से भी देखने की मुझे लगता है शमशेर को जरूरत है कि एक ही तरह के उनकी उदारता को प्रकट करने वाले उर्दू और अंग्रेजी के बारे में उनके ज्ञान को महिमा मंडित करने वाले सारे उदाहरण अंग्रेजी दोनों को समाये हुए हैं, वो किस तरह से निर्मित हुई। मैं समझता हूं प्रोफेसर दिलीप सिंह के आगे के वक्तव्यों में ये बात और उभर करके आएगी। खैर, प्रोफेसर कट्टीमनी सर ने नरेंद्र शर्मा जी, रंजना अरगड़े जी, नामवर सिंह जी, केदारनाथ अग्रवाल जी आदि की कृतियों के, अ, साक्ष्य से ये स्थापित किया कि इन सभी के लिए शमशेर एक बहुत अधिक, बल्कि अपने समय के सबसे अधिक बहुमुखी प्रतिभा वाले कवि थे। तो अपने समय के सबसे अधिक बहुमुखी प्रतिभा वाले कवि के बारे में सरलीकरणों से बचना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। उन्होंने उर्दू में लिखकर नागरी में लिप्यंतरण किया, एक उदाहरण है। प्रेमचंद भी ऐसा करते थे। वे विपन्न लोगों के प्रति बड़ी करुणा रखते थे, ये भाव उनका निराला के साथ तुलनीय रूप में उभरा। केवल अच्छे कवि ही नहीं, बल्कि वे एक अच्छे आदमी भी थे, भारतीयता में रचे बसे थे, वे कतई तंग दिल नहीं थे। तो, अ, शमशेर जो लोगों की स्मृतियों में इस रूप में बसे हुए हैं, उन्हें प्रणाम करते हुए मैं अगले वक्तव्य के लिए आमंत्रित कर रहा हूं हिंदी के मूर्धन्य साहित्यकार, अकविता आंदोलन के प्रवर्तक डॉक्टर गंगा प्रसाद जी विमल को कि वे शमशेर से जुड़ी अपनी स्मृतियों को यहाँ साझा करें। डॉक्टर गंगा प्रसाद विमल।
ख़ास तौर से मैं, मेरा जो लक्ष्य है एमिंग एट यंग पीपल, कि नौजवान लोग थोड़ा मेरी आंख से भी शमशेर को देखें। वजह यह कि मैंने खुद शमशेर को देखा था और शायद आपकी उम्र से भी कम उम्र में देखा था। आप बहुत सारे लोग पैदा न हुए होंगे। मैं जब 1954 में इलाहाबाद पढ़ने के लिए गया तब तक शमशेर एक तरह से लेजेंड हो चुके थे। शमशेर कवियों के बीच बहुत चर्चित कवि थे, खास तौर से नए कवियों के बीच। और वो ज़माना था जब कि इलाहाबाद शहर शायद कलकत्ता को भी पीछे रखे हुए था, क्योंकि वो एक साहित्यिक, सांस्कृतिक, लिटरेरी, कल्चरल सेंटर था बहुत बड़ा। और तमाम लोग, जो लोग पढ़ने के लिए दूर दीगर विश्वविद्यालयों में जाते थे, वो इलाहाबाद चले आते थे। और इलाहाबाद में <clears throat> एक तरफ जवाहरलाल नेहरू का हवा था, एक डेमोक्रेट लीडर जो है वो इलाहाबाद से विकसित हुआ, और उसी नगर में महादेवी, पंत, निराला, ये लोग बड़े दिग्गज लोग थे। और फिर उसके बाद जो नए लोग आ रहे थे उनमें शमशेर जी थे। तो खैर मैं शमशेर जी की पुरानी बातें याद करूं तो वो तो केवल याद करना भर होगा, लेकिन एक बात जो कभी नहीं भूलती और उसका कोई रिकॉर्ड भी नहीं है, हुआ ये कि शमशेर एक कवि गोष्ठी में आमंत्रित किए गए और उसको रेडियो वाले लोग जो हैं वो कवर कर रहे थे। उसमें सबसे नवजात कवियों में से हमसे बहुत सारे दो चार लोग थे जो अपनी नज़में सुनाने के लिए वहाँ मौजूद थे। न जाने क्या हुआ और क्यों हुआ और कैसे हुआ कि वहाँ अचानक गीतकारों का, गज़ल गो लोगों का जमावड़ा आ खड़ा हुआ। उन्होंने अपने नाम देने शुरू किए। उनको लगा रेडियो बहुत बड़ी चीज़ थी, रेडियो से एक बार आपका नाम शाया हो जाए तो आप रातों रात सेलिब्रिटी हो जाते थे। कम से कम अपने मोहल्ले में तो आपको लोग पूछते थे, अरे भाई रेडियो से सुना, क्योंकि रेडियो पर हर एक का कान रहता था, चाहे वो खबर हो, चाहे गांधी की मृत्यु की खबर हो और चाहे जो दूसरी चीज़ हो। और उन दिनों चौवन या बावन चौवन में अभी एक बहुत बड़ी वारदात वहाँ हुई थी कुंभ मेले की, जिसमें कई लोग मर गए थे, तो जवाहरलाल नेहरू भी आए थे। तो उस लिहाज से भी लोग रेडियो के प्रति बड़े बड़े सेंसिटिव थे। अब लगा कि अब पिट जाएंगे आज तो, इतना ज़्यादा हूटिंग होगा कि कल तो शायद ज़िंदा ना बचे। तो अपन लोगों ने अपने नाम वापस लेने शुरू किए, क्योंकि पैसे तो मिलने नहीं थे उस कवि सम्मेलन से, पैसे तो गज़ल वालों को और गाने वालों को मिलते थे। तो जब नाम वापस लिए तो संयोजक ने कहा कि नहीं, तुम लोग फटाफट पढ़ दो अपनी कविताएं। तो दो चार चार कविताएं पढ़ ली गई। अब शमशेर जी जो हैं वो बहुत बेचैन थे, बोले भाई नाम वापस लूँ कि नाम दूँ, क्या करूँ। और अब चिट्ठी रसा एक नौजवान छोटा कव-, कवि हो सकता था, उन्होंने कहा कि तुम भाई विमल, तुम जा करके संयोजक महोदय से कहो कि मैं भी अब नहीं पढ़ूंगा। क्या हुआ, शमशेर जी इतने बड़े कवि और ये कह रहे हैं।
जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि उसमें तो गाने वाले लोग आ गए थे। किसी तरह शमशेर ने और दूसरे कवियों ने अपनी चीज़ें पढ़ी, उसके बाद वो सारा मंच जो था वो लहलहा उठा गीतकारों से। और उस ज़माने के बहुत बड़े गीतकार एक बलबीर सिंह रंग थे, वो भी कहीं मुजफ्फरनगर से कहाँ से चले आए, हम लोगों के गुरु थे वो एक तरह से। और उसके बाद तो उसके बाद शमशेर चुपचाप उठ के चले गए। पर वो शमशेर नौजवान थे, ऐसे नहीं, बहुत बड़े खूबसूरत थे शमशेर, पर रश्क हुआ था उन पर, उनके वो उनके अपने पोशाक और लिबास से वो कवियों से भी नज़र आते थे, उनका एक अदद कोट भी होता था। लेकिन शमशेर बड़े संकोची थे और इसलिए याद कर रहा हूँ कि इसके बाद एकदम छलांग मारता हूँ तो प्रभाकर माचवे की षष्ठी पूर्ति हुई, उसमें दो लोग जिनके आप जन्म शती मना रहे हैं, एक अज्ञेय और एक शमशेर थे, और हम लोग भी बुलाए गए उसमें। यानी उसमें काफ़ी बड़ा जमावड़ा हुआ। और वो फिर जैसा कि नामवर जी ने सुबह अपने संस्मरणों में बताया कि कोई महंतों के इलाके में कभी कुछ इस तरह की वारदातें, तो वो हरिद्वार में हुआ। क्यों हुआ नहीं मालूम मुझे, लेकिन कमलकांत बुधकर नामक एक पत्रकार हैं और एक लेखक हैं मराठी मूल के, वो माचवे जी को जानते थे तो वहाँ बुला लिए गए। हम लोगों की रजामंदी नहीं पूछे गए, तुम आओगे नहीं आओगे, आ जाओ भाई, तुम्हें आप आने जाने का किराया देंगे। शमशेर जी ने मुझे बुलवाया कि भाई वो ऐसा है कि माचवे जी के कार्यक्रम में चलना है तो तुम कितने बजे जाओगे? अब मैंने सोचा कि मैं तो अब मैं नौजवान लोगों के साथ जाने की मंशा रखे हुए था, अब शमशेर जी के साथ जाऊंगा तो इस बार चुप चुप ही चलना पड़ेगा। तो किसी तरह से मैंने उनसे कहा कि शमशेर जी मेरा भरोसा नहीं, मैं बस से जाता हूँ या गाड़ी से जाता हूँ या ट्रेन से जाता हूँ, नहीं मालूम। तो शमशेर जी को मैंने पट्टी पढ़ाई कि आप वात्स्यायन जी को कहिए वो कैसे जा रहे हैं और माचवे जी कैसे जा रहे हैं। तो खैर इन लोगों ने जिस ट्रेन का अपना बुकिंग कराया वो ट्रेन हम लोगों ने छोड़ दी, उसके अलावा दूसरी ट्रेन से चले। अब हम सब लोग हरिद्वार में पहुँचे और हरिद्वार में माचवे जी की जो षष्ठी पूर्ति थी उस दिन उद्घाटन भाषण में वात्स्यायन जी उसके अध्यक्ष थे और शमशेर जी को बोलना था और शुरुआत उस कार्यक्रम की मुझे करनी थी। मुझे माचवे जी के बारे में कुछ कहना था। हुआ ये कि जब मैं बोलने के लिए खड़ा हुआ तो तभी मेरे हाथ से, मेरे आगे से माइक छीन लिया। उस जमाने के एक बहुत बड़े वैयाकरण थे पंडित किशोरी दत्त वाजपेयी, किशोरी दत्त वाजपेयी, उन्होंने वो माइक छीन लिया। उनका गंगा प्रसाद विमल को नहीं बोलने दूंगा। अब क्या हुआ, ये रिकॉर्डेड है ये सारी चीज़।
मुझे मालूम था क्या हुआ, क्योंकि उससे कई बरस पहले मैं एक लेख लिख चुका था जो कानपुर की एक पत्रिका में छपा था। उसका शीर्षक था, कवियों को व्याकरण की ज़रूरत नहीं है। वो तो वाकरण वैयाकरण कवि, और वो वैयाकरण थे। उनका अरे मैंने पंडित जी से गुजारिश की कि पंडित जी ये मामला सेटल हो चुका है, आप एक बार मुझे पहले डांट चुके हैं, इस मामले में डांट चुके हैं, आप दिल्ली में मुझे डांट चुके, वो भूल गए थे। उनका अरे मैं भूल गया, कोई नहीं, मेरा डंडा नहीं भूला। अब मैंने कहा ये तो वायलेंस पर उतर आएंगे। मैंने बात से निवेदन किया कि मेरा मुझे रहने दीजिए, मैं बाद में बोल लूँगा। पर वो इसलिए संस्मरण दिलचस्प है कि उसमें मुझे उतना डर नहीं लगा जितने कि शमशेर जी डर गए। शमशेर जी को लगा कि ये तो पिट जाएगा बच्चा, देखो ये डंडे डंडा लेके आए हैं। तो शमशेर जी जैसे ढाल बन करके मेरे पीछे पीछे चल के, जब मैं पीछे बैठा तो वहाँ आके बैठ गए। कहाँ तो वो बैठे हुए थे मंच पे। अब मैं मुझे लगा कि शमशेर जी क्यों चले आए? मैंने कहा शमशेर जी वहाँ जाइए ना। कहते हैं वहाँ जब तक पंडित जी बैठे हैं तब तक मेरा बैठना यही ठीक है, क्योंकि उनको ये डर लगा कि कोई उर्दू में गलती ना पकड़ दे उनकी। <coughs> लेकिन शमशेर जी को <coughs> देखना और उनसे बात करना बहुत ही एक खूबसूरत सी चीज़ थी। और हम लोग दुष्ट थे थोड़ा, और उस दुष्टता में शमशेर जी पर और अज्ञेय जी पर बहुत सारे चुटकुले बना दिए थे। हुआ ये कि कॉफ़ी हाउस में कॉफ़ी पीने जाते थे तो उसमें शर्त ये थी कि अगर पांच नए चुटकुले सुनाओगे तो कॉफ़ी मुफ्त में मिलेगी, बिल कोई देगा, और नहीं सुनाओगे तो बोलते हैं। और मैं थोड़ा सा कुछ मुझे लगता था कि बाद में मुझे ये महसूस हुआ कि शायद चुटकुलों में मैं दुनिया में विख्यात हो जाऊंगा, क्योंकि मैं हमेशा पांच नए बना के ले जाता था। लोगों से पूछता था ये सुना है कहीं, नहीं सुना तो फिर मैं अब तो उसमें शमशेर जी पर बहुत बनाए हुए थे। उसमें से एक शमशेर जी के सामने सुनाया था तो कोई नहीं। शमशेर जी और शमशेर जी के बहुत अभिन्न मलय, ये दोनों बड़े बढ़िया कवि थे, इलाहाबाद में रहते थे। लेकिन लक्ष्मी ने कभी इनका साथ न दिया। ये दोनों निहायत गरीब एक जगह रहते थे। शमशेर जी जैसे प्रोफेसर कट्टमणि ने बताया नरेंद्र मोहन, नरेंद्र शर्मा के हवाले से क्या, तो वो बहुत गरीब नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये थे शमशेर उदार थे, पैसा आया उसको तुरंत खर्च करते थे। हम लोगों पर भी अगर चले गए मिल गए तो तुरंत कॉफ़ी हाउस के सारा बिल देने को तैयार हो जाते थे। अब ये उनके बड़प्पन था, तो उन पर बनाए ये कि शमशेर ने फिर गंगा प्रसाद विमल का कि जाओ बच्चा जरा रिसर्च करके आओ तो धन कैसे कमाया जाता है। तो गंगा प्रसाद विमल ने तुरंत कहा कि देखिए शमशेर जी, हम तो एक ही उक्ति जानते हैं, व्यापारे वसते लक्ष्मी, व्यापार में लक्ष्मी बसती है, आप लोग व्यापार करो तो धनी धन है।
तो ये हमने बनाया हुआ बाद में कि शमशेर जी और मलेज जी ने फिर एक व्यापार सोचा कि इलाहाबाद में क्या व्यापार किया जाए। तो इलाहाबाद में ऐसा व्यापार जिसमें कि चेहरा लोगों को न दिखाई दे, पता चल जाए कि व्यापार कर रहे हैं तो फिर कभी किस बात के हुए। दूसरा, अपनी एक हैसियत भी शहर में है तो इसलिए वो उसका भी पता नहीं चले। तो व्यापार रात में ही शुरू हो तो बेहतर है, शाम में धुंधलके में। अब ऐसा कोई काम नहीं, रात का व्यापार तो बड़ा बुरा व्यापार है, उसमें शमशेर जी कहाँ शामिल हो और कहाँ मलेर शामिल हो। तो सोचा कि सुबह के धुंधलके का कोई व्यापार ढूंढा जाए, तो वो व्यापार मिल गया। जीरो रोड पे हलवाई की दुकान पे गए, उन्होंने कहा साहब बड़ी दिक्कत हो रही है, दूध वाला पता नहीं पानी देर में आता है, इसलिए वो पानी मिलाने के चक्कर में दूध देर में लाता है। अब बड़ा अनैतिक काम है, शमशेर बड़े नैतिक आदमी, उनको दूध में पानी मिलाता है और क्या। तो उन्होंने कहा कि सब मलेज ये व्यापार सबसे ठीक, हम पानी नहीं मिलाएंगे, दूध का व्यापार करेंगे, सुबह सुबह आएंगे, लखपति करोड़पति बनने में देर न लगेगी। तो उन्होंने आनन फानन एक साइकिल किराए पे ली, दो ड्रम किराए पे लिए और कुछ पैसे लेकर के फाफा मऊ से होते हुए प्रतापगढ़ जिले के, आजकल नया जिला है, वहाँ के गांव में गए। लोगों ने फटाफट दूध दिया उनको, वो दूध उन्होंने उस ड्रम में भरा और वो दूध लेकर के चले। फाफा माऊ के पास से फिर गंगा नदी की रत रेत के तट पर जून को चलना बड़ा, वो आधी रात में ही गर्म रेत जो है बड़ी परेशान करती है। तो मलेज को प्यास लगी। मलेज ने कहा शमशेर जी प्यास लग रही है, पानी बहुत दूर है, वहाँ जाऊँगा तो साइकिल कौन खींचेगा, तो आप थोड़ा सा दूध पिला दीजिए ताकि कुछ जान में जान आए। तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, ये मुफ्त में नहीं मिलेगा, पैसे हैं, टका है तो दो। तो उनकी जेब में एक अठन्नी थी, बाकी बची हुई एक जो है वो उन्होंने शमशेर को पकड़ाई। शमशेर ने दूध दिया, उन्होंने पिया, साइकिल खींची गई। फिर शमशेर थक गए, उन्होंने वो अठन्नी मलेज को पकड़ाई, कहा भाई अठन्नी लो। यानी जीरो रोड तक पहुंचते पहुंचते दोनों ड्रम खाली हो चुके थे। तो, तो शमशेर को मैंने सुनाया तो संकोच में चुप रह गए। तो माचू जी ने कहा कि ये तो एकदम सच लगता है शमशेर के बारे में, शमशेर बताओ तो क्या हुआ। तो शमशेर ने कहा कि देखिए ऐसा है कि मैंने पहली बार एक दुष्ट से प्रेम किया है, ये दुष्ट गंगा प्रसाद विमल है और इसने प्रेम पूर्वक मेरे पर ऐसी बात सुना दी जिसे मैं भी इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे भी ख्वाहिश थी कि कुछ मैं मालदार बनूं। शमशेर बहुत ही सहज, बहुत ही अद्भुत आदमी थे। और एक छोटा सा संस्मरण उनका और सुनाते हुए मैं आपसे रुखसत लूँगा। शमशेर को जैसे कि सभी कलाओं का उनको बहुत ज्ञान था और उस ज्ञान के चक्कर में वो बराबर जो कला प्रदर्शनियां हैं, जो गैलरियां हैं, वहाँ के भी चक्कर लगाते थे। अब वो हम लोग हैरान होते थे कि शमशेर जी जब खुद कलाकार हैं तो देखने की ज़रूरत क्या, बाकी कोई कलाकार किसी दूसरे की कला देखने नहीं जाता। जैसे कोई कवि अपनी कविताओं को लेकर दूसरी कविताएं पढ़ना भी नहीं चाहता, तो मजबूरी में पढ़ने पड़ती हैं कि भाई पढ़ ले, थोड़ा ज्ञान प्राप्त कर ले। तो शमशेर से एक दिन मैं, वो मुझे धूमीमल आर्ट गैलरी के बाहर मिले, मेरे पास एक किताब थी, उन्होंने पहले किताब ली हाथ में, उन्होंने कहा अरे भाई ये तो बड़ी महंगी किताब, तुम कहाँ से ले आए? मैंने कहा मैंने लाइब्रेरी के नाम पे ले ली है, यहाँ गलगोटिया से कहा पैसे पहुँच जाएंगे, लाइब्रेरी में ले जा रहा हूँ। तो वो किताब जो थी वो ईरानियन पोइट्री की अंग्रेजी में ट्रांसलेशन थी और शमशेर को फारसी से इतना लगाव था कि अब शमशेर संकोच के मारे ये ना कह सकें किताब मुझे दे दो, बस वो ये सोचते रहे कि कैसे क्या किया जाए। तो उन्होंने कहा कि अच्छा जब लाइब्रेरी में आ जाए तो तुम अपने लाइब्रेरियन को कहना कि ये शमशेर को दे देना। आप ये सोचिए कि दिल्ली कॉलेज के लाइब्रेरी के जो लाइब्रेरियन थे वो शमशेर से इतनी मोहब्बत करते थे कि जब मैं किताब ले गया, मैंने कहा, उन्होंने कहा अरे आपने बड़ी गलती की, आपको तो तत्काल दे देनी चाहिए थी, किताब वापस आ जाती। मैं कुछ दिन बाद फिर शमशेर को उनके मॉडल टाउन वाले घर में गया किताब लेकर के। मैं शमशेर जी, मुझे मेरे लाइब्रेरियन ने बहुत लताड़ा, कहा कि शमशेर को नहीं दी तुमने, वो बाद में एक्सेशन हो जाता, बाद में किताब आ जाती, लाए तो आप भी कौन, आपने पैसे दिए थे किताब ले आए। शमशेर इतने संकोचशील, इतने अच्छे आदमी, उनका अच्छा, मैं वही एक दिन वहीं आता हूँ, दिल्ली कॉलेज आता हूँ, और वहाँ से मुझे थोड़ा सा एक अंसारी साहब से काम भी है, और वो काम भी फारसी जुबान से ताल्लुक़ रखने वाला था। शमशेर आए, वहाँ बैठे, भीष्म जी और दूसरे लोग उनसे मिले, और आप ये मानकर चलिए कि हमने उनसे दरख्वास्त की कि आज आप थोड़ा ज़रा रूबरू हो जाइए, स्टूडेंट्स के सामने आ जाइए, कुछ पूछ लिया जाए। तो उन्होंने कहा कि देखो आज रहने दो। क्या बात हो गई? और वो इतने अपडेट रखना चाहते अपने को। उन्होंने कहा कि तुम मुझे अगर पहले सब्जेक्ट बता दो तो मैं उसकी मन मन ही मन तैयारी कर लूँ, फिर छात्रों के सामने जाऊँ। वो अपने तरह से अपनी किस्म के एक इंसान थे और जिनमें कि बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ जो बहुत बड़ी चीज़ थी, जो कि बड़ी विरल हो गई है दुनिया में, वो वो वैल्यूज़ थी जिनको बराबर, जिनके बारे में, जिनको लेकर के कहा जा सकता है कि शमशेर जो है वो एक तरह से एक प्रतीक है जो कि अच्छाई, सच्चाई, ईमानदारी, शराफत, इसका एक एक एम्बॉडीमेंट है।